बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। I hope all of you are fine. I am your teacher Amna Maat and I welcome to all of you in my class. My dear students, as you know, we are reading about chapter 10 that is electricity and magnetism. आज जो हम लेक्चर पढ़ने वाले हैं that is lecture 4 about safety devices for electric circuits. <clears throat> Last lectures में हमने पढ़ा करंट क्या है, वोल्टेज क्या है, उनके एसआई यूनिट्स क्या है, इसके अलावा रेजिस्टेंस क्या है, किसी सर्किट में रेजिस्टेंस का क्या रोल होता है, रेजिस्टेंस, वोल्टेज और करंट का आपस में क्या रिलेशन होता है, इसके अलावा इलेक्ट्रिक पावर किसे कहते हैं, वो जो एनर्जी कोई डिवाइस यूज़ करती है within a period of time उसको इलेक्ट्रिक पावर कहते हैं। <clears throat> आज हमने देखना है कि जो डिफरेंट Safety devices use होती हैं इलेक्ट्रिक circuits में शॉर्टेज बचाने के लिए या फिर कोई भी जो फॉल्ट हो जाता है सर्किट में उससे किसी भी किसी भी हैजर्ड से बचाने के लिए जो Safety devices use करते हैं हम वो कौन-कौन सी हैं। सो, उसके लिए एस एल ओ देखते हैं। Recognise the terms earth wire, fuse and circuit breaker. Three हमने देखनी है Safety devices. First, first is earth wire, second is fuse and third is circuit breaker. जो अर्थ वायर है, फ्यूज़ है और सर्किट ब्रेकर है वो किस तरह से हम uh, किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज़ करते हैं और वो किस तरह से हमारे इलेक्ट्रिक सर्किट को किसी भी uh, जो हैजर्ड है उससे बचाते हैं, कोई भी नुकसान होने से हमारी इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस को किस तरह से महफूज रखते हैं और किस तरह से हमारी लाइफ को बचाते हैं। सो, उसको एक Activity से स्टार्ट करते हैं। Here is a picture of three pin plug. क्या आपने कभी इस प्लग को देखा है? ओके, क्या आपने कभी ये सोचा है कि इसकी एक पिन जो है वो बाकी दो पिन से लार्ज होती है साइज में? ऐसा क्यों होता है? ओके, आपको इस क्वेश्चन का आंसर इस लेक्चर में मिलेगा। So next is, do you know what is the main voltage in Pakistan? Pakistan में मेन वोल्टेज कितना होता है? क्या आपको पता है? जो आपके घर पे जो मेन ब्रेकर लगा होता है वहाँ पे ये शो होता है कितना वोल्टेज आ रहा है। Okay, that is almost 220 to 230 volt होता है पाकिस्तान में वोल्टेज। जो मेन वोल्टेज, जो मेन वोल्ट हमें मिलता है वो तकरीबन 220 टू 230 होता है एवरेज में। <clears throat> सो लाइव, न्यूट्रल और अर्थ वायर्स किस तरह से लगाई जाती हैं कि अर्थ वायर जो है वो इलेक्ट्रिक सर्किट को सिक्योर रखता है, उसको सेफ रखता है किसी भी हैजर्ड से। <clears throat> जो ये थ्री पिन सॉकेट होता है जिसमें थ्री पिन प्लग लगता है, जो मैंने आपको कहा कि आप सोचें कि उसकी एक पिन जो है वो बड़ी क्यों होती है। सो, ये जो थ्री पिन वाला ये सॉकेट होता है, इसमें एक पिन जो हो, एक जो इसमें होल होता है उसमें लाइव वायर होती है। लाइव वायर का मतलब है कि जो जिसमें करंट जो है, जो पाथ है करंट का, जिसमें से मेन वोल्ट्स गुजर रहे होते हैं, जो मेन वोल्टेज जिस, जिस जिसमें से इलेक्ट्रिक चार्जेस गुजर रहे होते हैं, उस वायर को लाइव वायर कहते हैं। इसको हॉट वायर भी कहते हैं अदर लैंग्वेज में। सो, ये जो लाइव वायर है इसमें से मेन करंट गुजर रहा होता है, मेन वोल्ट गुजर रहे होते हैं, जो जो पोल से हमारे पोल्स में भी टू वायर्स होती हैं, एक लाइव वायर होती है और एक जो होती है न्यूट्रल वायर होती है। ये वायर जो है यही जब हमारे मेन ब्रेकर से अंदर आती है तो जो सॉकेट्स में लगी होती हैं, इन्हीं वायर से जो करंट मेन वोल्ट आ रहा होता है ये लाइव वायर्स में से लाइव वायर्स में चलता है। ये जो इलेक्ट्रिक चार्जेस आते हैं मेन करंट के वो लाइव वायर्स में फ्लो करते हैं। सो, उसके साथ एक वायर लगाई जाती है जिसको न्यूट्रल वायर कहते हैं। न्यूट्रल वायर वायर का कलर और ब्लू या फिर ब्लैक कलर में होता है। सो न्यूट्रल वायर जो होती है वो बैक पाथ होता है, रिटर्न पाथ होता है उस करंट का। लाइक लाइव वायर से करंट आता है और फ्लो बैक करता है न्यूट्रल वायर से दोबारा से पोल की तरफ। तो इस तरह से लाइव वायर से करंट जो मेन करंट लाइव वायर में फ्लो करता है वो उसमें से गुजर के न्यूट्रल वायर में जाता है और न्यूट्रल वायर से फिर बैक लाइव वायर में जाता है। सो जो न्यूट्रल वायर है वो रिटर्न पाथ होता है किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट का। सो, एक थर्ड वायर यूज की जाती है जिसको हम अर्थ वायर कहते हैं। सो अर्थ वायर जो है वो ग्राउंड में लगाई जाती है और उसको कनेक्ट किया जाता है अर्थिंग के लिए कि कोई भी ऐसा फॉल्ट आ जाए सर्किट में तो करंट जो है वो अप्लायंसेज में, जो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज हम यूज़ करते हैं उसकी केसिंग में से गुजरना शुरू हो जाए। लाइक जो ये न्यूट्रल वायर है, जो मेन वोल्ट की वायर होती है, अगर उसमें कोई डैमेज आ जाता है और वो मेटल जो केसिंग होती है किसी भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस की उसके साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाता है, उसमें कोई आ, उसकी इंसुलेशन जो ऊपर रबर की इंसुलेशन वायर पे लगी होती है अगर वो डैमेज हो गई है तो वो उसकी केसिंग के साथ कनेक्ट हो गई है तो उसमें से मेन वोल्ट का जो करंट है वो फ्लो करना शुरू हो जाता है, तो वो नुकसान पहुंचा सकता है। सो अर्थ वायर जो है वो इसलिए ही यूज़ की जाती है क्योंकि अर्थ वायर लो रेजिस्टेंस की वायर होती है, इसलिए ही यूज़ की जाती है कि अगर एक्सेसिव करंट जो है वो मेटल केसिंग में से गुजरने लग गई है तो किसी भी फॉल्ट की वजह से तो वो इस अर्थ वायर में से गुजर के ग्राउंड में चली जाती है और मेटल केसिंग पे हमें जो मेन वोल्ट का करंट है वो फील नहीं होता, सिर्फ हम जब उसको टच करते हैं तो हमें अर्थ की तरह फील होता है। सो अर्थ वायर का जो है वो ग्राउंड करने के लिए करंट को यूज़ किया जाता है ताकि जो हैजर्ड्स हैं वो ना हो सकें। सो, जो पिन है, जो प्लग पे पिन होती है बड़ी वाली, वो अर्थ वायर के साथ कनेक्ट करने के लिए ही होती है, ताकि जब हम उस प्लग को इमरजेंसी में उतारते हैं तो पहला कनेक्शन भी उस अर्थ वायर का ही होता है और जब हम उसको निकालते हैं तो लास्ट पे भी जो सॉकेट के साथ कनेक्शन होता है वो उसी पिन का ही होता है जो अर्थ पिन होती है। सो, वो किसी भी हैजर्ड से बचाती है और पहले जो कनेक्शन टूटता है वो इस न्यूट्रल और लाइव वायर का ही टूटता है। इसीलिए जो प्लग होता है उसकी पिन जो एक बड़ी वाली पिन लगाई जाती है, बनाई जाती है, वो इसीलिए ही बनाई जाती है कि ये अर्थ वायर होती है, इसको अर्थ वायर के साथ कनेक्ट होना होता है। और जब हम कोई भी जो इलेक्ट्रिक जो शॉर्ट सर्किट होता है, कोई भी फॉल्ट होता है सर्किट में, तो हम प्लग को अनप्लग करते हैं जब सॉकेट से, तो सबसे पहले जो कनेक्शन टूटता है वो लाइव और न्यूट्रल वायर का टूटता है। अर्थ वायर जो है वो लास्ट पे उसका कनेक्शन टूटता है। तो जितना भी एक्सेसिव करंट होता है मेटल अप्लायंसेज में वो अर्थ वायर्स की, की मदद से ग्राउंड में चला जाता है और हमें जो है वो इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता। सो, जो अर्थ लाइव वायर है वो रेड कलर में होती है, न्यूट्रल वायर मोस्टली ब्लू में या फिर ब्लैक कलर में होती है और अर्थ वायर जो हैं वो ग्रीन में या फिर येलो कलर्स में यूज होती हैं या फिर ग्रीन और येलो दोनों कलर होते हैं। सो, इस तरह से ये जो अर्थ वायर है वो यूज की जाती है सेफ्टी के लिए with neutral and live wires. So earth wire का <clears throat> अगर लाइव और न्यूट्रल वायर का ही connection, that is live wire and that is neutral wire, अगर लाइव वायर और न्यूट्रल वायर का ही कनेक्शन बनाया जाए, सर्किट बनाया जाए, तो क्या होगा कि किसी भी डैमेज की वजह से, लाइक इंसुलेशन जो है वो लाइव वायर की डैमेज हो गई है किसी भी फॉल्ट की वजह से, और वो उस केसिंग के साथ कोई भी जो हम इलेक्ट्रिक अप्लायंस यूज़ करते हैं उसकी मेटेलिक केसिंग के साथ वो कनेक्ट हो गई है, तो क्या होगा, जब हम इस मेटेलिक केसिंग को टच करेंगे तो हमें इलेक्ट्रिक शॉक लगेगा जो कि मेन वोल्ट का होगा। सो, उससे वो बहुत एक्सेसिव अमाउंट में करंट फ्लो करेगा। सो, इसीलिए ही <clears throat> जो तीसरी वायर है ग्राउंड वायर, उसको कनेक्ट किया जाता है और इसका कनेक्शन जो है वो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस के साथ ही होता है। तो किसी भी फॉल्ट की वजह से जब लाइव लाइव वायर डैमेज होती है और उसमें उसका एक्सेसिव करंट जो है वो मेटल केसिंग में से गुजरता है तो मेटल केसिंग में से वो एक्सेसिव करंट जो है वो उस अर्थ वायर में से गुजर के ग्राउंड में चला जाता है। ये जो मेन पोल्स होते हैं वहाँ पे भी ये अर्थ वायर अर्थिंग की जो वायर है यूज़ की जाती है, जिसका कनेक्शन ग्राउंड के साथ होता है। और घर पे भी जब वायरिंग की जाती है तो एक वायर यूज़ की जाती है जिसको अर्थ वायर कहते हैं, जो कि अर्थिंग के लिए यूज़ की जाती है ताकि अप्लायंसेज में से में से अगर किसी फॉल्ट की वजह से एक्सेसिव करंट गुजरने लग जाए तो वो उस अर्थ वायर में से गुजर के ग्राउंड में चले जाए और किसी भी नुकसान से बचा ले। सो अर्थ वायर जो है जो अर्थ वायर यूज की जाती है उसको अर्थिंग कहते हैं और उसको ग्राउंड में कनेक्ट किया जाता है ताकि किसी भी किस्म का जो हैजर्ड हो वो अगर कोई इलेक्ट्रिक जो कोई भी फॉल्ट आ जाए सर्किट में, न्यूट्रल में या फिर लाइव वायर में, तो जो एक्सेसिव करंट मेटल केसिंग में से गुजरता है वो डायरेक्ट लो रेजिस्टेंस वाली वायर में से गुजरे और ग्राउंड में चला जाए और किसी भी हैजर्ड से बचा ले। सो, इसीलिए ही अर्थ वायर जो है वो लाइव और न्यूट्रल वायर की निस्बत लो रेजिस्टेंस वाली वायर्स बनाई जाती हैं। इसमें रेजिस्टेंस बहुत कम होती है, इसलिए इसमें से करंट इस सर्किट में से इस जो कंडक्टर है इसमें से आसानी से गुजर के ग्राउंड में चला जाता है और किसी भी हैजर्ड से बचा लेता है। सो नेक्स्ट जो Safety डिवाइस है वो है फ्यूज। फ्यूज यूज किए जाते हैं। फ्यूज जो हैं वो थिन वायर वाले, बहुत ही थिन वायर्स वाले एक इंस्ट्रूमेंट्स यूज किए जाते हैं सर्किट में। जब भी सर्किट में कोई भी फॉल्ट आता है तो ये फ्यूज जो है डैमेज हो जाता है, खुद ही ब्लो आउट हो जाता है और इसके जलने से सर्किट जो है वो टूट जाता है और किसी भी हैजर्ड से हमें बचा लेता है। सो, जब ये फ्यूज जो है वो खुद ब्रेक डाउन हो जाता है तो इसको रिप्लेस किया जाता है फौरी और सर्किट को दोबारा से क्लोज किया जाता है। सो, इसको सर्किट में किस तरह से कनेक्ट किया जाता है? इसको सीरीज में कनेक्ट किया जाता है सर्किट में। इसका एक जो कनेक्शन है वो लाइव वायर के साथ होता है और दूसरी तरफ का जो कनेक्शन है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ होता है, जो कि लोड से लोड के बाद कनेक्शन होता है। सो, इस तरह से फ्यूज को सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। तो किसी भी फॉल्ट की आ, कोई भी फॉल्ट आ जाए अगर सर्किट में, अगर इंसुलेशन जो है ब्रेक डाउन हो जाए या फिर बहुत ज़्यादा ओवरलोड आ जाए लाइव वायर और न्यूट्रल वायर पे, उसकी इंसुलेशन डैमेज हो जाए, वायर जो हैं वो हीटअप हो जाए और हीट की वजह से वहाँ पे आग लग जाए, तो फ्यूज़ जो है वो फौरी तौर पे ब्रेकआउट हो जाता है और सर्किट को सर्किट को ओपन कर देता है और उसमें से मज़ीद करंट जो है वो फ्लो नहीं करता और इसको फिर दोबारा से सर्किट में लगाया जाता है, इसको फिर रिप्लेस किया जाता है और सर्किट को क्लोज किया जाता है। सो इस तरह से फ्यूज़ जो है सेव करता है फ्रॉम एनी हैजर्ड जो कि आता है किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में। So next is circuit breaker. Circuit breaker भी फ्यूज़ की तरह ही काम करते हैं। कोई भी अगर फॉल्ट आ जाए तो ऑटोमेटिकली जो है टर्न ऑफ हो जाते हैं। इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है जो कि इसको अप एंड डाउन जो मूवमेंट होती है ब्रेकर की, यानी कि कोई भी अगर फॉल्ट आ गया है इलेक्ट्रिक सर्किट में, शॉर्ट सर्किट हो गया है या फिर ओवरलोड हो गया है, तो ब्रेकर जो है वो खुद ब खुद ऊपर हो जाते हैं। जो मेन ब्रेकर भी हमारे लगे होते हैं वो भी इसी काम के लिए ही लगे होते हैं कि कोई भी जो लोड ज़्यादा अप्लाइंसेज, जो इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेज हम यूज़ करते हैं वो ओवरलोड में हम यूज़ कर रहे हैं, जितनी उनकी कैपेसिटी है, जितना वोल्ट हमें मिल रहा है उससे ज़्यादा हम यूज़ कर रहे हैं, तो सर्किट जो है वो शॉर्ट हो जाता है और उसमें कोई फॉल्ट आ जाता है तो ब्रेकर जो है वो खुद ब खुद उठ जाते हैं। सो ब्रेकर खुद ब खुद ऑफ हो जाते हैं और सर्किट को ऑफ कर देते हैं और करंट जो है वो फ्लो नहीं होता। तो जो फॉल्ट आता है उसको सही करने के बाद हम इसको दोबारा से ऑन कर लेते हैं, इसको फ्यूज़ की तरह रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं होती। सो, दो तरह के सर्किट ब्रेकर यूज़ किए जाते हैं। एक मिनी सर्किट ब्रेकर यूज़ किया जाता है जो कि ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, ऑटोमेटिकली अप हो जाता है जब कोई भी फॉल्ट आता है, और इसको दोबारा से सर्किट को हम ऑन करने के लिए, सर्किट को क्लोज करने के लिए इसको दोबारा से नीचे कर देते हैं, इसको ऑन कर देते हैं, तो सर्किट जो है वो दोबारा से हमारा क्लोज हो जाता है और करंट फ्लो करने लग जाता है। जो कि जबकि दूसरा जो अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर है ये यूज़ किया जाता है कोई भी अगर अर्थिंग की जो अर्थ की वायर है उसमें कोई डैमेज आ जाए तो उसके लिए ये सर्किट ब्रेकर यूज़ किए जाते हैं, जो किसी भी फॉल्ट को जज करते हैं। इवन अगर थोड़ा सा भी जो करंट है, इवन फाइव एम्पेयर से भी अगर लो करंट जो है वो फ्लो कर रहा है अर्थ वायर में वायर में से, तो ये उसको जज कर लेते हैं और ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाते हैं, सर्किट को ऑटोमेटिकली ऑफ कर देते हैं। ये मोस्टली मॉइस्चर एरिया वाले जो रीजन्स होते हैं घर पे उन वहाँ यूज़ किए जाते हैं, लाइक किचन में और वॉशरूम वगैरह में, क्योंकि वहाँ पे पानी की लीकेज हो सकती है जो कि वायर्स को डैमेज कर सकती है, उनकी इंसुलेशन इससे डैमेज हो सकती है और शॉर्ट सर्किट होने का खतरा होता है। सो वहाँ पे ये अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर जो हैं यूज़ किए जाते हैं और ये ऑटोमेटिकली उस डैमेज को जज कर लेते हैं। अगर थोड़ा सा भी करंट अर्थ वायर में से गुजरता है तो फ़ौरन से ही ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाते हैं और सर्किट को ब्रेक कर देते हैं और इनको दोबारा से सर्किट को ठीक करके उसका फॉल्ट जो है ख़त्म करके इनको दोबारा से ऑन किया जाता है। सो, इस तरह से ये डिफरेंट जो Safety डिवाइसेस हैं वो यूज़ की जाती हैं।
Earth wires, fuse and circuit breaker are used as safety devices for electric circuit. So these are uh, safety devices like earth wire, fuse and circuit breaker. Circuit breaker दो तरह के यूज़ होते हैं। सो, इन तमाम डिवाइसेस को यूज़ किया जाता है किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में किसी भी हैजर्ड से बचने के लिए। कोई भी फॉल्ट आ जाए अगर इलेक्ट्रिक सर्किट में तो उससे उसके डैमेज से बचने के लिए इन Safety devices को यूज़ किया जाता है। सो नेक्स्ट इज असेसमेंट. जो आज के एस एल ओ पे असेसमेंट है इसको आपने सॉल्व करना है और अपने टीचर्स को दिखाना है। ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और टीचर से प्रिंटेड फॉर्म में भी मिल जाएगी। Next is homework. Write difference in applications of safety earth wire safety devices की आपने जो डिफरेंट Safety devices आपने पढ़ी हैं उसके डिफरेंसेस लिखने हैं, like earth wire, circuit breaker in electric circuits by using examples. Earth wire और सर्किट ब्रेकर में आपने डिफरेंसेस लिखने हैं एग्जाम्पल यूज़ करते हुए, जो भी आपने Safety devices की, जो ये Safety devices अर्थ वायर और सर्किट ब्रेकर की आपने यूज़ पढ़े कि किस तरह से इनको यूज़ किया जाता है और ये किस तरह से सेव करती हैं इलेक्ट्रिक सर्किट को फ्रॉम एनी हैजर्ड। तो इसके, इसका आपने डिफरेंस लिखना है और अपने क्लास फेलोज के साथ शेयर करना है। So I hope now I able to explain about safety devices. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।